सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 39 डिस्कस करें बच्चों। class 6 की worksheet है, विषय हिंदी की, 7 दिसंबर 2021 की worksheet है। तो स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम लेखक विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखी एकांकी ऐसे ऐसे पढ़ेंगे। इनकी एकांकी का नाम है ऐसे ऐसे, ठीक है। इस पाठ का नाम क्या है? ऐसे ऐसे। इस पाठ में एकांकीकार ने एक ऐसे बच्चे के नाटक को दिखाया है जो छुट्टी के दिनों में अपना गृह कार्य पूरा न हो पाने के कारण स्कूल जाने से बचने के लिए बीमारी का बहाना बनाता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं बच्चों जिन्हें स्कूल नहीं जाना होता, जिनका होमवर्क कंप्लीट नहीं होता है या उन्हें टेस्ट देना होता है और टेस्ट की तैयारी नहीं होती है उनकी, तो वो बहाना बनाते हैं ताकि स्कूल ही ना जाना पड़े, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ हम इस चैप्टर में देखेंगे। एकांकी का अर्थ होता है एक अंक वाला नाटक। तो देखते हैं, सड़क के किनारे एक सुंदर फ्लैट में बैठक का दृश्य है। उसका एक दरवाज़ा सड़क के किनारे वाले बरामदे में खुलता है, दूसरा अंदर के कमरे में, तीसरा रसोई घर में। अलमारियों में पुस्तक लगी है, एक और रेडियो का सेट है, दो और दो छोटे तख्त हैं जिन पर गलीचे बिछे हैं, बीच में कुर्सियां हैं, एक छोटी मेज़ भी है, उस पर फ़ोन रखा है। पर्दा उठने पर मोहन एक तख्त पर लेटा है। 8-9 वर्ष के लगभग उम्र होगी उसकी, तीसरी क्लास में पढ़ता है। इस समय बड़ा बेचैन जान पड़ता है, बार बार पेट को पकड़ता है। उसके माता पिता पास बैठे हैं। माँ पुचकार कर कहती है, प्यार करते हुए कहती है उसे, नाना ऐसे मत कर, अभी ठीक हुआ जाता है, अभी डॉक्टर को बुलाया है, ले तब तक सेक ले। चादर हटाकर पेट पर बोतल रखती है। फिर मोहन के पिता की ओर मुड़ती है, इसने कहीं कुछ अंट-शंट तो नहीं खा लिया? तो देखिए बच्चों, यहाँ पर पात्र के परिचय हैं। मोहन एक विद्यार्थी है, दीनानाथ उनके पड़ोसी हैं, ठीक है, एक पड़ोसी हैं, उनका नाम है दीनानाथ। माँ, मोहन की माँ दिखाई गई है, मोहन के पिता दिखाए गए इसमें, मास्टर जी दिखाए गए हैं जो मोहन के मास्टर जी हैं। वैद्य आते हैं, डॉक्टर आते हैं और एक पड़ोसन भी आती है इसमें, ठीक है। अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। ऊपर दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए, फिर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो एकांकी में अंक होते हैं कितने? एक ही होता है, 4 3 2 नहीं होते, एक ही होता है, इस पर निशान लगा लेंगे। प्रश्न नंबर 2 है, ऐसे ऐसे पाठ के लेखक का नाम बताइए। तो उनका नाम है विष्णु प्रभाकर। प्रश्न नंबर 3 है, दीनानाथ कौन थे? मोहन के पड़ोसी हैं, इस पर निशान लगा लेंगे। मोहन किस क्लास में पढ़ता है? तीसरी क्लास में। अब प्रश्न नंबर 5 में एकांकी में किस जगह का दृश्य है? फ्लैट का, बैठक का या सड़क के किनारे का, सभी का? तो इसे काट दीजिए, सभी का, ठीक है।
सड़क के किनारे फ्लैट भी है और बैठक के अंदर की बात हो रही है तो सभी का है। अब देखिए यहाँ पर एक गतिविधि है। क्या आपने कभी स्कूल न जाने के लिए कोई बहाने बनाया है? बनाया है तो किस प्रकार के बहाने बनाए थे, लिखिए। तो हम यहाँ लिख देंगे, हाँ हमने स्कूल न जाने के लिए कई प्रकार के बहाने बनाए थे, जैसे सर में दर्द होना, पेट में दर्द होना, बुखार होना आदि। ठीक है, इस तरह के ही बनाए जाते हैं और भी बहुत सारे बहाने आप और कुछ ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। worksheet बच्चों कंप्लीट हो गई आपकी, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.